तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को हम लोग सबसे पहले एक बहुत ही मैसिव स्टोरी से। WWE ने भाई एक मैसिव अनाउंसमेंट करी है कि इस चीज़ को लेकर मैं आपको बता देता हूँ। Road to WrestleMania 41 को लेके मल्टीपल इंटरनेशनल इवेंट्स भाई आपको Road to WrestleMania में देखने को मिलेंगे। एंड इंटरनेशनल इवेंट से मेरा मतलब है वीकली शोज, यानी कि Monday Night Raw and Friday Night SmackDown. आप देख सकते हो कि भाई यहाँ पे ये शेड्यूल है, ये बाय the way इन्होंने मंडे नाइट रॉ के दौरान ही अनाउंस करा है एंड ये वहाँ पे इसलिए अनाउंस कर पाए because भाई ये टेप्ड एपिसोड था जिसके SPOILERS भी मैं आपको अभी देने वाला हूँ एंड अभी ये न्यूज़ लीक हो चुकी है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि 14 मार्च का जो स्मैकडाउन है वो स्पेन से होने वाला है, यानी कि WWE स्पेन जाने वाली है 14 मार्च के स्मैकडाउन को कराने के लिए। तो शायद इसके भी हमें SPOILERS मिल जाए, बहुत सारे SPOILERS हमें मिल सकते हैं because शायद कुछ इसमें से टेप भी होंगे I think. इसके बाद भाई बेल्जियम जाएंगे ये लोग मंडे नाइट रॉ लेके 17 तारीख को, 17 मार्च को। उसके बाद 21 मार्च की तरफ आगे देखोगे यानी 14 के बाद अगला स्मैकडाउन ये इटली से होगा, यानी कि बैक टू बैक आपको शोज देखने को मिलेंगे इंटरनेशनल मार्केट से। उसके बाद फिर स्कॉटलैंड चले जाएंगे 24 मार्च के मंडे नाइट रॉ को लेके, then 28 मार्च के स्मैकडाउन को फिर से लेके इंग्लैंड चले जाएंगे एंड then 31 मार्च के मंडे नाइट रॉ को इंग्लैंड लेके जाएंगे। तो फिलहाल भाई मार्च जो है WWE का स्टैक्ड दिख रहा है इंटरनेशनल इवेंट्स के लिए। स्पेन जाएंगे, बेल्जियम जाएंगे, इटली जाएंगे, स्कॉटलैंड जाएंगे एंड इंग्लैंड जाएंगे। ये टोटल दो दो चार दो छः इवेंट्स हैं, छः वीकली शोज है भाई जिसको WWE लेके जाने वाली है इंटरनेशनल मार्केट में। ये इससे पहले भाई ये लोग नहीं करते थे Road to WrestleMania में, लेकिन अब इस बार करने वाले हैं। तो क्या ये गैम्बल है? Because अब ये अमेरिका से कराते हैं भाई तो वहाँ पे टिकट सेल्स तो काफ़ी हाई होती है, काफ़ी प्रॉफिट जनरेट करते हैं, रेसलमेनिया की हाइप भी काफ़ी बनती है। लेकिन अब ये रेसलमेनिया से पहले ही इंटरनेशनल मार्केट टच करने वाले हैं। क्या एक अच्छा डिसीजन है या फिर नहीं, वो तो वक्त बताएगा। फिलहाल ये कुछ अपडेट है भाई WWE के इस मैसिव मूव को लेके, मैसिव अनाउंसमेंट को लेके। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि ट्राइबल चीफ Roman Reigns को लेके। Roman Reigns भाई अपीयर होते हुए आपको देखने को मिल सकते हैं मंडे नाइट रॉ के NetFlix पे डेब्यू एपिसोड में। ये भाई अपडेट है एंड एक्चुअली में एक सॉलिड अपडेट है। लगता है भाई कि चांसेस काफी हैवी हो चुके हैं कि Roman Reigns आपको अपीयर होते हुए देखने को मिलेंगे। हमें ऑलरेडी मालूम है कि एक मैसिव एपिसोड होने वाला है, WWE वाले इसको मैसिव बनाना चाहते हैं, NetFlix वाले भी सेम करना चाहते हैं। इसी दौरान भाई फाइटफुल सिलेक्ट की अपडेट निकल के सामने आई है। कहा जाना यहाँ पे Netflix had mentioned CM Punk, Roman Reigns and Cody Rhodes as names on the men's side they are hoping to be featured on the show. WWE noted that the rosters are not decided as of yet. कहा जा रहा है फाइटफुल सिलेक्ट का कहना है कि NetFlix वालों ने मेंशन करा है कि उन्हें CM Punk, Roman Reigns and Cody Rhodes ये तीनों चाहिए भाई मंडे नाइट रॉ पे। यहाँ पे मैं इस चीज़ को पॉइंट आउट करना चाहूँगा, यहाँ पे ये नहीं बोला जा रहा है कि डेब्यू एपिसोड पे चाहिए, यहाँ पे भाई कहा जा रहा है कि पूरे शो पे ही चाहिए। WWE कहती है इसके बारे में कि भाई अभी हमने रोस्टर्स डिसाइड नहीं करें, रोस्टर्स अभी फाइनलाइज नहीं है तो कुछ कह नहीं सकते हैं। NetFlix वालों की डिमांड है कि हमें परमानेंटली मंडे नाइट रॉ पे चाहिए Roman Reigns, CM Punk, Cody Rhodes. अब स्मैकडाउन में बचा कौन बताओ भाई? अगर ये Roman Reigns को उठा लेते हैं भाई मंडे नाइट रॉ की तरफ, कोडी रोड्स को भी उठा लेते हैं, सीएम पंक तो है ही है, तो स्मैकडाउन में कौन जाएगा? सिर्फ गुंथर अगर मान लो चले जाते हैं, गुंथर इधर से उधर चले जाते हैं, तो क्या गुंथर से स्मैकडाउन चल जाएगी? कोई बचेगा नहीं भाई। या तो आप कोडी को एक जगह रखोगे, रोमन को दूसरी जगह, रोमन को आप रॉ में रख दो, कोडी को स्मैकडाउन में, नहीं तो कोडी को रॉ में, रोमन स्मैकडाउन में ही।
अगर ये दोनों एक साथ एक ही रोस्टर पे आ जाएंगे तो दूसरे वाले का क्या होगा? ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है ना। NETFLIX वाले लेकिन चाहते हैं कि CM Punk, Roman Reigns, Cody Rhodes ये तीनों के तीनों भाई मंडे नाइट रॉ पे ही रहे। WWE वालों ने बोला है कि अभी हमने रोस्टर्स डिसाइड नहीं करें, तो एक बहुत मैसिव चीज़ है भाई, अगर ये ले आते हैं तो रॉ के लिए बहुत अच्छी बात है। लेकिन स्मैकडाउन भाई डूब जाने वाली है, ऑलरेडी व्यूअरशिप के मामले में बेकार हो चुकी है, यूएसए पर टिक नहीं पाएगी स्मैकडाउन, मुझे नहीं लगता है भाई कि टिक पाएगी बिल्कुल भी, मिलियंस के नीचे स्कोर करने लगेंगे ये लोग। तो फिलहाल भाई आपसे मेरा क्वेश्चन है कि क्या आप रोमन, कोडी, सीएम पंक तीनों को सेम ब्रांड पे देखना चाहोगे? हाँ या फिर ना कमेंट करके बताना। एंड अगर हाँ तो फिर भाई इससे रिलेटेड अपने ड्रीम मैचेस भी बता देना कि कौन कौन से हो सकते हैं, because roster पूरा चेंज हो जाएगा तो then हो सकता है कि रोमन वर्सेस पंक भी हमें देखने को मिल जाए, Punk versus Cody, maybe again Roman versus Cody. आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Montez Ford को लेके। Montez Ford भाई बिल्कुल भी खुश नहीं है Street Profits की बुकिंग से। Street Profits भाई टैग टीम बहुत आइकॉनिक टैग टीम थी भाई, इनका नाम काफ़ी खिला हुआ था पिछले कुछ सालों में, लेकिन अब ये सही बात है भाई कि इनका नाम थोड़ा सा वो फेड अवे हो गया है। अभी मैं आपको बताता हूँ कहते क्या है। ये बात करते हैं इंटरव्यू में डेली मेल के साथ में, एंड कहते हैं कि देखो भाई जब भी मैं देखता हूँ ट्विटर वगैरह, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि मैं देखता नहीं हूँ, मैं देखता हूँ चीज़ों को, मैं कॉमेंट्स पढ़ता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि लोग कभी भी जब ग्रेटेस्ट टैग टीम्स की बात करते हैं या फिर रेलेवेंट टैग टीम्स की बात करते हैं तो वहाँ पे हमारा नाम नहीं लेते हैं, Street Profits का नाम नहीं लेते हैं। चार साल हो चुके हैं हमें टैग टाइटल्स जीते हुए, हम पिछले कुछ टाइम से डिस्कशन में ही नहीं है, कोई हमारे बारे में बात ही नहीं कर रहा है। तो मैं तो चाहता हूँ भाई कि थोड़ा हमें नज़र में रखा जाए, because ये मेरा पर्सनली ड्रीम जॉब है, ये इंजॉइंग है लेकिन साथ में ये फ्रस्ट्रेटिंग भी है, because हम जो चाहते हैं वो हमें मिल नहीं रहा है एंड काफ़ी लंबे टाइम से नहीं मिल रहा है। तो मैं भी अग्री करूँगा भाई, ये चीज़ समझने वाली बात है। लाइक मैं चाहता हूँ कि Street Profits वापस से भाई फोकस में आए, इनको आप टाइटल्स दो because ये डिजर्व करते हैं। कहते हैं कि भाई हमारे बारे में बात लोग तभी करते हैं जब बातें होती है कि रोमन से कौन सबसे ज़्यादा पिटा, तो सबसे ज़्यादा पिटने में हमारा नाम आता है, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो इनके बातों में मुझे लगता है भाई फैक्ट्स तो है, बस अब WWE के ऊपर है कि WWE वाले भाई इनको कब अच्छा पुश देते हैं। अब तो बॉबी लैशली भी जा चुके हैं यार, तो अब ये दोनों फ्री है, Montez Ford and Angelo Dawkins, अब इनको आप पुश तो दे ही सकते हो। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है भाई मंडे नाइट रॉ के SPOILERS को लेके अपनी आखिरी स्टोरी है भाई, एंड मैसिव SPOILERS हैं, तो प्लीज़ बी अवेयर अगर आप SPOILERS देखने जा रहे हो तो कल का मजा आपका काफ़ी हद तक खराब हो जाएगा अगर आप कल मंडे नाइट रॉ लाइव देखने की सोच रहे हो तो। तो अगर आपको कल मजे से देखना है रॉ तो भाई आप ये अपडेट स्किप करके वीडियो एंड कर सकते हो सब्सक्राइब करके, लेकिन अगर आपको अभी देखना है SPOILERS तो देखो एंड बता देना कमेंट करके कि आपने SPOILERS देखे हैं या फिर नहीं। सबसे पहले शुरू करेंगे एलेक्सा ब्लिस से। क्या एलेक्सा ब्लिस वापस आ चुकी हैं भाई मंडे नाइट रॉ में? एक फोटो काफी वायरल हो रही है ये वाली भाई कि एलेक्सा आ गई, एलेक्सा आ गई, लेकिन ऐसा नहीं है भाई, ये एलेक्सा है नहीं, एक्चुअली ये फोटोशॉप्ड पिक्चर है एंड कुछ पहले की फोटोज भी सरफेस हो रही है। तो एलेक्सा ब्लिस की वापसी नहीं हुई है, ये बस फालतू के रूमर्स उठा दिए थे लोगों ने कि भाई वापस आ गया, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ है। बाकी मैं आपको अब बताता हूँ एक्चुअल SPOILERS क्या हुआ क्या नहीं हुआ। लिव मॉर्गन भाई शो को स्टार्ट करेंगे एक प्रोमो के साथ में, उनके साथ में Jade Cargill and Bianca Belair देखने को मिलेंगी। एंड लिव मॉर्गन भाई बीज बोते हुए दिखे यहाँ पे Jade Cargill and Bianca Belair के एक पोटेंशियल मैच की तरफ। हमने टैग टीम टॉकडाउन में इस चीज़ को डिस्कस भी करा था कि अब इनको मैच कराना चाहिए, इनका बिल्ड करना चाहिए। लगता है कि बिल्ड चालू हो चुकी है। बाद में भाई बैटल रोल होता है, मैंने आपको कल बताया था ना कि बैटल रोल होगा डिटरमाइन करने के लिए कि लिव मॉर्गन को कौन चैलेंज करेगा। तो भाई विनर निकल के सामने आती है इससे इयो स्काई। ये भी मैंने बोला था कि शायद इयो स्काई जीत जाएंगी, इयो स्काई जीत गई भाई यहाँ पे। एंड अब वो आने वाले टाइम के अंदर चैलेंज करेंगे लिव मॉर्गन को। बाय the way भाई मैच खत्म होने के बाद कुछ ऐसा बीच में आएगा, आप देखना जब शो देखोगे आपको पता चलेगा कि Bianca Belair and Jade Cargill के बीच में हमें एक रिफ्ट देखने को मिलेगा, वो मिस कोऑर्डिनेशन देखने को मिलेगा। आपको लगेगा कि भाई कुछ तो चल रहा है, कुछ तो पंगा चल रहा है, कुछ तो बीज बो रहे हैं WWE वाले। इसके बाद भाई New Day and War Raiders का मैच होता है। विनर यहाँ पे वॉर रेडर्स निकल के सामने आते हैं। वॉर रेडर्स फाइनली वापस आए थे भाई पिछले कुछ टाइम में, एंड अब ये मैच भी जीतते हैं न्यू डे से। इसके बाद Sami Zayn के प्रोमो की बारी आती है, Sami Zayn आते हैं, जे उसो भी होते हैं, जिमी उसो भी होते हैं शो में, तीनों एक तरीके से रियूनाइट होते हैं भाई, तीनों ऊसोज एंड Sami Zayn वो एक तरीके से ब्लड लाइन का रियूनियन करते हैं। बस यहाँ पे Roman Reigns नहीं होते। बाकी प्रोमो एक अच्छा होता है, crowd Sami Uso Sami Uso chant कर रही होती है। एंड उसके बाद एंड में भाई जब सैमी उसो जा रहे होते हैं, Sami Zayn जा रहे होते हैं, तो जे उसो उनको इन्वाइट करते हैं भाई स्मैकडाउन में, कहते हैं कि स्मैकडाउन में आना, स्मैकडाउन में। तो यहाँ पे भाई अब माहौल स्मैकडाउन के लिए भी गर्म होने वाला है। आने वाले कुछ हफ्ते भाई काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन के लिए, स्पेशली क्योंकि हम लोग भाई वॉर गेम्स की तरफ बढ़ रहे हैं, तो ये चीज बिल्कुल एक्सपेक्टेड थी एंड WWE भाई उसी डायरेक्शन में जाते हुए दिख रही है। इसके बाद Dragon Lee and Chad Gable का मैच होगा। इस मैच के अंदर ड्रैगन ली को विक्ट्री मिलेगी। Seth Rollins versus Damian Priest versus Dirty Dom versus Sheamus का फेटल फोर वे मैच होगा। ये भी भाई डिटरमाइन करने के लिए कि नंबर वन कंटेंडर कौन होगा गुंथर को फेस करने के लिए। अब यहाँ पे भाई विनर निकल के सामने आते हैं Damian Priest, because Seth Rollins पर अटैक हो गया था ब्रॉन्सन रीड का, जो कि एक्सपेक्टेड था। ब्रॉन्सन रीड भाई कूद जाते हैं सेथ रॉलिंस पे, जो कि ऑलरेडी अनाउंसर्स टेबल पे लेट डाउन थे, यानी एक और ब्रूटल अटैक। एंड इसके बाद भाई डैमियन प्रिस्ट एंड में डोमिनिक को पिन करके मैच को जीत जाते हैं। एंड अब वो आगे फेस करेंगे गुंथर को। शो के एंड में इनका फेस ऑफ भी आपको देखने को मिलेगा। मैच एग्जैक्ट कहाँ होगा वो यहाँ पे नहीं बताया गया, क्या पता आपको कल देखने को मिल जाए रॉ में, शायद हो सकता है कि इनका मैच सेट कर दिया जाए सैटरडे नाइट्स मेन इवेंट के लिए। बाय the way show के अंदर भाई मिज को किडनैप भी कर लिया था वायट सिक्स वालों ने, तो ये सारी चीज़ें हुई है भाई। अभी ये है SPOILERS, अगर आपने SPOILERS देखे हैं तो कमेंट करके बता देना, हाँ भाई मैंने देखे हैं। चाहो तो अब आप कल का शो स्किप भी कर सकते हो, सुबह उठने की नीड नहीं है। फिलहाल भाई इस वीडियो के लिए ये सारी अपडेट्स थी, I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी सही WWE की न्यूज़ अपडेट सबसे पहले फास्टेस्ट जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम में एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलेंगे मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.